ये जो विकास शुल्क लगाया गया है, ये हरियाणा सरकार ने सत्यानाश शुल्क लगा दिया पब्लिक को मारने के लिए। जितने भी यहाँ खरीद फरोख्त होती हैं वो करवाएंगे नहीं रजिस्ट्रियाँ। उसकी वजह से आम आदमी जो मकान के ऊपर खर्च करना चाहता है वो उस मकान को बना ही नहीं पाता। इससे तो अच्छा वो झोंपड़ी में रहकर ही के ही अपना खुश है।
लेकिन हरियाणा सरकार द्वारा लगभग तीन दिन पहले एक तुगलकी आदेश जारी किया गया। ये गरीबों के ऊपर कुठाराघात है, सरकार का तुगलकी आदेश है। इस आदेश के खिलाफ आदरणीय श्री रणदीप सिंह सुरजेवाला ने चंडीगढ़ में परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरी आवाज़ उठाई है।
विकास शुल्क के दो लाख रुपए देने पड़ गए तो उसके साथ बड़ी ज्यादती है, तो हम इसका कड़े शब्दों में विरोध करते हैं।
Congress party विकास शुल्क विकास शुल्क Congress party चौधरी रणदीप सिंह सुरजेवाला
जिंदाबाद। वापिस लो। वापिस लो। जिंदाबाद। खट्टर सरकार खट्टर सरकार बीजेपी जेजेपी सरकार रणदीप सिंह सुरजेवाला Congress party Congress party रणदीप सिंह सुरजेवाला विकास शुल्क विकास शुल्क
मुर्दाबाद। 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 जिंदाबाद। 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 वापिस लो। वापिस लो। हूँ। साथियों, आज का विशेष विषय है हरियाणा सरकार द्वारा नगर निगम, नगर परिषद और नगर पालिका के द्वारा जो नए मकान बनाने पर विकास शुल्क लिया जाता था, जिसको हम डेवलपमेंट फीस कहते हैं, वो पहले रिहायशी इलाकों में एक सौ बीस रुपये प्रति वर्ग गज और कमर्शियल इलाकों में जैसे नरवाना हमारी नगर परिषद है, छः सौ रुपये प्रति गज के करीब के हिसाब से लिया जाता था। लेकिन हरियाणा सरकार द्वारा लगभग तीन दिन पहले एक तुगलकी आदेश जारी किया गया, जिसमें डेवलपमेंट फीस को कलेक्टर रेट का पाँच प्रतिशत कर दिया गया। मान लीजिए नरवाना का एक जैसे माल टाउन का एरिया है, पतराम नगर है, अग्रसेन नगर है, यदि यहाँ की बीस हज़ार रुपये प्रति गज कलेक्टरेट है तो उसका पाँच प्रतिशत यानी एक हज़ार रुपया प्रति गज, जो फीस एक सौ बीस रुपये प्रति गज थी उसको एक हज़ार रुपये प्रति गज डेवलपमेंट फीस कमेटी को देना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात ये, जो मकान बन रहे हैं और जिन्होंने एक सौ बीस रुपये प्रति गज नगर परिषद को जमा करवा दिए हैं, उनके लिए भी आदेश कर दिया, भाई इनको भी दोबारा रिवाइव करके जो बकाया है, जैसे एक हज़ार रुपये प्रति गज बनता है, एक सौ बीस काट के आठ सौ अस्सी रुपये प्रति गज के हिसाब से उनसे दोबारा लिया जाए। ये गरीबों के ऊपर कुठाराघात है, सरकार का तुगलकी आदेश है। इस आदेश के खिलाफ आदरणीय श्री रणदीप सिंह सुरजेवाला ने चंडीगढ़ में परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पूरी आवाज़ उठाई है और हरियाणा सरकार को उन्होंने ये चेतावनी दी है कि इसको तुरंत तरीके से वापस दिया जाए। और आज नरवाना के अंदर श्री रणदीप सिंह सुरजेवाला के आदेश पर कांग्रेस पार्टी नरवाना के अंदर परसों शुक्रवार को 10 बजे एक विशाल रोष प्रदर्शन करने जा रही है, जिसका नेतृत्व हमारे कांग्रेस पार्टी के सारे सभी वरिष्ठ नेता करेंगे। और ये रोष प्रदर्शन 10 बजे परसों शुक्रवार को सुरजेवाला भवन से होकर शहर की प्रमुख मार्गों से होते हुए माननीय एसडीएम साहब को ज्ञापन दिया जाएगा। तो मैं अपील करता हूँ शहर के सभी साथियों से ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में इस रोष प्रदर्शन में एकत्रित होकर एकता का परिचय दें, ताकि सरकार इस तुगलकी फरमान को जो ये लोगों के ऊपर अनाचार किया है, दुराचार किया है, इसको वापस ले और लोगों को राहत की सांस मिल सके। इसके साथ साथ हमारा ये भी विषय है कि नगर परिषद के अंदर लगभग एक साल से चुनाव ड्यू हैं। नरवाना नगर परिषद के अंदर और हरियाणा की सभी नगर पालिकाओं और परिषदों के अंदर चुने हुए प्रतिनिधियों के ना होने से वहाँ जो अफसर हैं जनता की सुनवाई नहीं कर रहे। किसी अव्यवस्था का माहौल है, कोई वहाँ सुनने वाला नहीं, सारे विकास कार्य ठप पड़े हैं। एक साल से नरवाना के अंदर और अन्य शहरों में भी कोई विकास कार्य नहीं हुए। बिल्कुल नगर परिषद नाम मात्र की है, किसी को वहाँ कोई राहत नहीं है, ना कोई सुनने वाला है। इसके खिलाफ भी हम प्रदर्शन कर रहे हैं। और जन स्वास्थ्य विभाग नरवाना के अंदर जगह जगह सीवर ओवरफ्लो है। पटेल नगर, प्रोफेसर कॉलोनी, नई बस्ती, हरिनगर, बुरा हाल है, आप जाकर देखो वहाँ सड़कों के ऊपर पानी है, लोगों की जो मकान है उनके नींवों के अंदर पानी भर गया है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं है। आज पूरे शहर के अंदर अव्यवस्था है। तो नरवाना की कांग्रेस पार्टी के हमारे सभी साथी पुरजोर से एक रोष प्रदर्शन कर कर सरकार को जगाने का काम करेंगे। तो मैं सभी साथियों से एक बार फिर प्रार्थना करता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सभी नगरवासी इस अव्यवस्था के खिलाफ, सरकार के इस फरमान के खिलाफ एकत्रित होकर अपनी आवाज़ बुलंद करें और एकता का परिचय दें।
सरकार के द्वारा ये नगर परिषद में विकास शुल्क लगाया गया है, इसका हम पुरजोर विरोध करते हैं और श्री रणदीप सिंह सुरजेवाला जी के निर्देशानुसार सारे नरवाना के कांग्रेसी कार्यकर्ता सारे शहर में एक विरोध प्रदर्शन करते हुए एसडीएम साहब को ज्ञापन देंगे और सभी साथी इसमें सहयोग करेंगे।
अभी तीन दिन पहले जो बीजेपी और जेजेपी सरकार ने ये तुल तुगल की जो फरमान है वो सुनाया है, इसका हम कड़े शब्दों में इसकी निंदा करते हैं और ये जो विकास विकास शुल्क जो लगाया है, इसमें 10 परसेंट जो बढ़ा दिया गया है। तो इसमें जो गरीब लोग हैं, जिसके पास 100 गज का प्लॉट है, अगर उसने विकास शुल्क के दो लाख रुपए देने पड़ गए तो उसके साथ बड़ी ये ज्यादती है। तो हम इसका कड़े शब्दों में विरोध करते हैं और अभी 25 तारीख को 25 फरवरी को आदरणीय रणदीप सिंह सुरजेवाला जी के आदेशानुसार सुरजेवाला भवन से एक विशाल रोष प्रदर्शन जो है वो किया जाएगा। वो इसी में किया जाएगा। ये विकास शुल्क जो लगाया है इसके विरोध में। तो मेरी सभी हलकावासियों से हाथ जोड़ करके ये विनती है कि इस रोष प्रदर्शन में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में भाग लें, ताकि सरकार को ये पता लगे कि ये जन विरोधी जो नीतियां हैं सरकार की, उसके खिलाफ एक प्रदर्शन हो करके सरकार को मुंह तोड़ इसका जवाब दिया जाए और जो ये विकास शुल्क लगाया गया है इसको सरकार जो है वापस लेने पर पाबंद हो।
ये जो विकास शुल्क लगाया गया है, ये हरियाणा सरकार ने सत्यानाश शुल्क लगा दिया पब्लिक को मारने के लिए। जो लोग पहले ही मकान बनाने से वंचित थे, अगर वो 20 गज का, 50 गज का, 100 गज का अगर प्लॉट लेकर के मकान बनाएंगे तो वो गरीब जो है ना फुटपाथों के ऊपर आने के लिए मजबूर हो जाएंगे। इससे पहले बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन, एक तरफ तो सरकार की बीपीएल का स्तर सुधारने के लिए उनको बना करके मकान देगी, दूसरी तरफ विकास शुल्क लगा करके ये शहर का विकास भी रुक जाएगा। और इसका असर ये नहीं कि जो नक्शा पास करवाएगा उस उसके ऊपर लगेगा, ये पूरी जनसंख्या को प्रभावित करेगा। इससे प्रॉपर्टी डीलर जितने भी यहाँ खरीद फरोख्त होती हैं वो करवाएंगे नहीं रजिस्ट्रियाँ, क्योंकि ये रजिस्ट्री के साथ मेंशन हो जाएगा पाँच परसेंट। जो पहले रजिस्ट्री शुल्क है जैसे छः परसेंट, तो ये ग्यारह परसेंट हो जाएगा। उसकी वजह से आम आदमी जो मकान के ऊपर खर्च करना चाहता है वो उस मकान को बना ही नहीं पाता। इससे तो अच्छा वो झोंपड़ी में रहकर ही के ही अपना खुश है। इसलिए सरकार से ये निवेदन है कि अगर ये सरकार लोकतांत्रिक तरीके से अपने आप को समझती है जनहित में चलाना, तो ये विकास शुल्क तुरंत वापस लिया जाए, वरना Congress party जब तक ये विकास शुल्क वापस नहीं होगा, धरने प्रदर्शन घेराव जो नहीं करना होगा वो करेंगे और इस विकास शुल्क को वापस लेने के लिए सरकार को घुटनों पर ला करके खड़ा कर देंगे। धन्यवाद।